हेलो एवरिवन, हाई जूती, वेलकम यूँ अल आज दो डाय फॉर इस्टूडी चैनल, आज हम लोग कने वाले हैं क्लासिक्स हिंदी बाल राम कथा से चैप्टर वन अवद पूरी में राम, तो चलिए इसको देख लेते हैं यह कथा अवद की है, और बहुत पुरानी है, अवद में सर्यू नदी की किनारे एक अती सुन्दर नगर था, अयोध्या, सही अर्थों में दर्शनी है, देखने लायक, भव्यता जैसे उसका दूसरा नाम हो, अयोध्या में केवल राजमहल भव्य नहीं था, उसकी एक-एक इमारत आलिशान थी, आम लोगों के घर भव्य थे, सडके चोड़ी थी, सुन्दर बाग बगीचे, पानी से लबालब भरी सरोवर, खेतों में लहराती हर्याली, हवा में हिलती फसले, सर्यू की लहरों के संपन्य नगरी थी, संपन्यता, कोने, अंत्रे, एक बिकरी हुई, सभी सुखी, सब संब्रत, दुख और विपन्यता को अयोध्या का पता नहीं मालूम था, या उन्हें नगर की सीमा में प्रवेश की अनुमती नहीं थी, पूरा नगर विलक्षन था, अद्भुत और मनोर उसे ऐसा होना ही था, वह कोसल राज्य की राजधानी था, राजा दश्रत वही रहते थे, उनके राज में दुख का भला क्या काम, राजा दश्रत कुशल युद्धा और नयप्रियशा सकते, महराज रगु के वंशज, रगुकुल के उत्रादिकारी, रगुकल की रेतिनी प्रभाव हर जगे दिखाई देता था, सुक्स सम्रती से लेकर बात व्यवार तक, लोग मर्यादाओं का पालन करते थे, सदाचारी थे, पवित्रता और शान्ती हर जगा थी, नगर में भी, लोगों के मन में भी, राजा दश्रत यशस्वी थी, उन्हें किसी चीज की कमी नहीं थी, राज सुक था, कमी होने का प्रश्न ही नहीं था, लेकिन उन्हें एक दुख था, छोटा सा दुख, मन के एक कोने में छिपा हुआ, वह रह रहकर उभराता था, उन्हें सालता रहता था, उनके कोई संतान नहीं थी, आयू लगातार बढ़ती जा रही थी, उनकी तीन रानिया थी कोशल्या, सुमित्रा और केकई रानियों के मन में से बस यही एक दुख था संतान की कमी जीवन सूना-सूना लगता था राजा दश्रत से रानियों की बात्चीत प्राया इसी विशे पर आकर रुप जाती थी राजा दश्रत की चिंता पढ़ती जा रही थी बहुत सोच विचार कर माराज दश्रत ने इस संबंध में वशिष्ट मुनी से चर्चा की उन्हें पूरी बात विस्तार से बताई रगुखुल के अगले उत्राधिकारी के बारे में अपनी चिंता बताई मुनी वशिष्ट राजा दश्रत की चिंता समस्ते थे उन्होंने दश्रत को यग करने की सलह दी पुत्रिष्ठी यग महरशी ने कहा आप पुत्रिष्ठी यग करें माराज आपकी इच्छा अवश्य पूरी होगी यग महान तपस्वी श्रेभ्रम की देखरेख में हुआ पूरा नगर उसकी तैयारी में लगा हुआ था यग शाला सर्यू नदी के किनारे बनाई गई यग में अनेक राजाओं को निमंतरित किया गया तमाम रिशी मुनी पधारे शंक्त्वनी से मंत्रो चार के बीच एक एक करके सबने आहुती डाली अंतिम आहुती राजा दश्रत की थी यग पूरा हुआ अगनी की देरता ने महराज दश्रत को आशिरवाद दिया कुछ समय बाद दश्रत की इच्छा पूरी हुई तीनोर रानिया पुत्रवती हुई महराणी को शल्या ने राम को जन दिया चैत्र महा की नौ मी के दिन रानी सुमित्रा के दो पुत्र हुए लक्ष्मन और शत्रगन रानी के कई के पुत्र का नाम भरत रखा गया राज पहल में खुशी चा गई नगर में बधाईया बचने लगी मंगल कीद गाए गये हर और खुशी उत्सव जैसा द्रश्य राजा दशरत प्रसन्न थे उनकी मनो कामना पूरी हुई प्रजा प्रसन्न थी कि दशरत की चिंता दूर हुई नगर में बड़ा समारो आयोजित किया गया धूम धाम से आयोजन में दूर दूर से लोग आये राजा दशरत ने सब को पूरा सम्मान दिया उन्हें कपड़े, अनाज और धन दे कर विदा किया चारो राजकुमार धीरे धीरे बड़े हुए वे बहुत सुन्दर थे सुदर्शन साथ खेलने निकलते तो लोग उन्हें देखते रह जाते आखें उनसे हटती ही नहीं थी चारो भाईयों में आपस में बहुत प्रेम था वे अपने बड़े भाई राम की आज्या मानते थे खेल कूद में लक्षमन प्राया राम के साथ रहते भरत और शत्रुगन की एक अलग जोडी थी और बड़े होने पर राजकुमारों को शिक्षा दिक्षा के लिए भेजा गया उन्होंने कुशल और अपनी विद्या में दक्ष गुरुजनों से ज्यानर्जित किया शास्त्रों का ध्यन किया शिस्त्र विद्या सीखी चारों राजकुमार कुशाग्र बुद्धी के थे जल्धी सब विधाओं में पारंगत हो गए रामिन में सर्वो परी थे उनमें कई अन्यगुन भी थे विवेक, शालीनिता और न्याय प्रियता राजा दश्रत को राम सबसे अधिक प्रियत है जेश्ट पुत्र होने के कारण और इन मानुए गुनों के कारण भी राजकुमार कुछ और बड़े हुए विवायोग्य नगर में इसकी चर्चा होने लगी महराज दश्रत भी ऐसा ही चाहते थे अपनी संतानों के लिए सुयोग्य बधुई जनों में चर्चा पहले से ही हो रही थी बाद में पुरोहितों को भी इसमें शामिल कर लिया गया अयोध्या का राजमहल एक दिन ऐसी ही चर्चा चल रही थी गहन मंत्रना तब ही एक द्वारपाल घबराया हुआ अंदर आया उसने सूचना दी कि महरशी विश्वामित्र पधारे है दश्रत ततकाल अपना आसन छोड़कर खड़े हो गए द्वार की और बड़े महरशी की अगवानी करने उन्हें लेकर तरबार में आये विश्वामित्र को उचा आसन दिया विश्वामित्र कभी स्वयम राजा थे बहुत बड़े और बल्चाली बाद में अपना राजपाट छोड़ दिया सन्यास ग्रहन कर लिया जंगल चले गए वहीं उन्होंने अपना आश्रम बनाया उसे उन्होंने सिध्धाश्रम नाम दिया महरशी के स्वागत सत्कार के बार दर्शरत ने कहा महरशी आज्या दे मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ आप अपने मन की बात कहिए आपकी आज्या का पूरी धरे पालन होगा राजन जो मैं मांगने जा रहा हूँ उसे देना आपके लिए कठिन होगा ऐसा विश्वामित्र ने कहा आप अग्या दीजे महरशी मैं उसे पूरा करने के लिए तत्पर हूँ बिल्कुल नहीं हीचकोंगा मैं सिध्धी के लिए एक यक कर रहा हूँ अनुष्ठान लगबग पूरा हो गया है लेकिन दो राक्षस उसमें बाधा डाल रहे हैं मैं जानता हूँ कि उन राक्षसों को केवल एक ही व्यक्ति मार सकता है वे राम हैं आप अपने जेश्ट पुत्र को मुझे दे दे ताकि यग पूरा हो विश्वामित्र ने कहा दश्रत पर जैसे बिजली गिर पड़ी वे अचकचा गए उन्हें उम्मीद ही नहीं थी कि मुनिवर उनसे राम को मांग लेंगे उनके जेश्ट पुत्र उनके सबसे प्रिये दश्रत चिंता में पड़ गए विश्वामित्र दश्रत की दुविधा समझ रहे थे उन्होंने कहा मैं राम को केवल कुछ दिनों के लिए मांग रहा हूं यक दस दिनों में संपन्न हो जाएगा महाराज दश्रत दुखी हो गए पुत्र व्योकी आशंका से काप उठे दर्बार में सन्नाटा चा गया दश्रत की दश्रत देखकर मंत्री चिंतित थे पर चुप थे महारशी वशिष्ट शान्त थे इतने में दश्रत काप कर बेहोश हो गए होश आया तो दर ने उन्हें फिर्ज कर लिया मूर्चित होकर दोबारा गिर पड़े संग्या शुन पड़े रहे महारशी विश्वामित्र का क्रोध बढ़ता जा रहा था दर्बार सशंकित था किसी अनिष्ट की आशंका से वे कुछ समझ नहीं पा रहे थे महारशी और महाराज के बीच संबाद में कुछ बूलना उचित भी नहीं था मुनी वशिष चुपचाप आकर महाराज दश्रत के पास खड़े हो गए थोड़ी देर बाद दश्रत उठे स्वेम को संभालते हुए उन्होंने महारशी से विंती की महा मुनी मेरा राम तो अभी 16 वर्ष का भी नहीं हुआ है वे राक्षसों से कैसे लड़ेगा राक्षस मायावी है वे उनका छलकपट कैसे समझेगा उन्हें कैसे मारेगा इससे अच्छा तो यही होगा कि आप मेरी सैना ले जाएं मैं स्वेम आपके साथ चलूँ राक्षसों से युद्ध करूँ मार्शी विश्वामित्र ने कोई प्रितिकिर्या व्यक्त नहीं की क्रोधित थे पर उसे व्यक्त नहीं कर प्रहे थे उन्हें अपने यग के नियम याद थे क्रोध करने से यग खंडित हो जाता अनुष्ठान अधूरा रह जाता मैं राम के बिना नहीं रह सकता महमुनी एक पल भी नहीं आप राम को छोड़ कर जो चाहें मांग ले उसे मत दे जाएए मैं राम को नहीं दूँगा बिल्कुल नहीं वह मेरी बुढ़ापे के संतान है मैं उससे बहुत प्रेम करता हूँ महर्शी का क्रोध भबाग उठा दरबार मंत्रिगण और मुनी सकते में आ गए आप रगुकुल की रीती तोड़ रहे हैं राजन वचन देकर पीछे हट रहे हैं यह वर्ताव कुल के विनाश का सूचक है आप जानते हैं कि मैं स्वेम दुष्टराक्षशों का समहार कर सकता था लेकिन मैंने सन्यास ले लिया है अगर आप राम को नहीं देंगे तो मैं यहां से खाली हाथ तोड़ जाऊंगा बच्चों आप जानते हैं रगुकुल के बारे में क्या चीज विख्यात है रगुकुल के बारे में यह कहा जाता है रगुकुल रीत सदा चली आई प्राण जाएं पर वचन न जाई बात बिगड़ती देखकर मुनिवशिष्ट आगे आए महराजा दश्रत को समझाया राम की शक्ति के बारे में बतिग्या तोड़ने के संबंद में महाशी विश्वामित्र के साथ रहने पर राजकुमार राम को होने वाले लाब के बारे में राजन आपको अपना वचन पूरा करना चाहिए रगुकुल की रीद यही है प्राण देकर भी आपके पूरुजों ने वचन निभाया है आप राम की चिंता ना करें महारशी के होते हुए उनका कोई कुछ नहीं बिगार सकता महाराज दश्रत की चिंता कुछ कम हुई पर मन अब भी खिन था पुत्र विचोह का दुख सभी तरकों पर भारी पड़ रहा था पुरुवशिष्ट ने कहा महाराज महारशी विश्वामित्र सिद्पुरुष है तपस्वी है अनेक गुप्त विद्याओं के जानकार है वह कुछ सोच कर ही आये है राम उनसे अनेक नई विद्याओं सीख सकेंगे आप राम को महारशी विश्वामित्र के साथ जाने दे राम को उन्हें सौब दे दश्रत ने मुनी वशिष्ट की बात दुखी मन से स्विकार कर ली लेकिन वह राम को अकेले नहीं भेजना चाते थे उन्होंने विश्वामित्र से आग्रे किया कहा कि वी राम के साथ उनके छोटे भाई लक्ष्मन को भी ले जाए महारशी विश्वामित्र ने महाराज दश्रत का यह आग्रे स्विकार कर लिया राम और लक्ष्मन को तत्काल दरबार में बुलाया महराज दर्श्रत ने उन्हें अपने नेने की सूचना दी दोनों भाईयों ने उसे सहर्ष्विकार कर लिया सिर जुका कर आदर सहित इसकी सूचना माता कोशल्या को दी गई बताया गया कि राम और लक्ष्मन वन जा रहे हैं महरजी विश्वामित्र के साथ नितान्त कंभीर माहौल में स्वस्ति वचन हुआ शंक ध्वनी हुई नगाडे बजे महराज दर्श्रत ने भावोख होकर दोनों पुत्रों का मस्तक चूंकर उन्हें महरशी को सौब दिया दोनों राजकुमार बिना विलंब के महरशी के साथ चल पड़े बिहर और भयानक जंगलों की और विश्वामित्र आगे आगे चल रहे थे राम उनके पीछे थे लक्षवन राम से दो कदम पीछे अपना अपने धनुष संभाले हुए पीट पर तूनीर बांदे कमर में तलवारे लटकाए आपको वीडियो अच्छी लगी हो इसको लाइक जरूर करें अपने दोस्तों में जादा से जादा शेयर करें जो लोग चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंक्स पर वाचिंग अजस्ट परें